दोस्तों, आप अपने मोबाइल में नॉर्मली WhatsApp ऐप ओपन करते हो WhatsApp को यूज करने के लिए और आपके सामने कुछ इस टाइप का मैसेज दिखाई देता है, this account is not allowed to use WhatsApp या फिर this account can not use WhatsApp. तो इसका मतलब ये है कि WhatsApp ने आपके अकाउंट को बैन कर दिया है। तो ये देखने में काफी फ्रस्ट्रेटिंग लगता है, आप परेशान हो जाते हो क्योंकि आपका एक पर्सनल नंबर होता है, प्यारा नंबर होता है जिससे आप WhatsApp account use करते हो। अगर किसी भी कारणवश आपका नंबर बैन हो जाता है और आप उस नंबर से WhatsApp account नहीं चला सकते तो ये काफी फ्रस्ट्रेटिंग होने वाला है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको दो अलग-अलग तरीके बताऊंगा और दोनों ही तरीके आपको अप्लाई करने हैं जिससे कि आप अपने WhatsApp account को अनबैन करा सकते हो, वापस से उसी नंबर से WhatsApp account चला सकते हो। तो ये एरर इसलिए आता है क्योंकि आपने WhatsApp के टर्म्स ऑफ सर्विस को फॉलो नहीं किया है, WhatsApp use करने के जो गाइडलाइन है उसको फॉलो नहीं किया है, इसकी वजह से ये एरर आता है। तो अब चूंकि WhatsApp account ban हो गया है तो आपको WhatsApp से कांटेक्ट करना होगा और उनसे रिक्वेस्ट करना होगा आपके अकाउंट को वापस से चालू करने के लिए, अनबैन करने के लिए। तो आप WhatsApp को दो अलग-अलग तरीकों से कांटेक्ट करोगे, दोनों ही तरीके मैं आपको आगे समझाने वाला हूं और जो भी मैं आपको तरीका बताऊंगा इससे अगर आपका WhatsApp account unban हो जाता है तो आगे फ्यूचर में आपके साथ ये प्रॉब्लम ना हो, उसको कैसे मेक श्योर करना है ये भी जानना आपके लिए जरूरी है। WhatsApp account तो आपका चालू हो जाएगा, अनबैन भी हो जाएगा, लेकिन फ्यूचर में ऐसी गलती आपसे ना हो ये जानना जरूरी है। तो कुछ प्रोबेबल कारण जिसकी वजह से आपका WhatsApp account ban हो गया है, उनमें से पहला कारण है spam मैसेजेस सेंड करना। आप एक ही टाइप का मैसेज मल्टीपल लोगों को बार-बार सेंड करते हो तो इसकी वजह से भी आपका WhatsApp account ban हो सकता है। अलग-अलग प्रमोशनल लिंक फॉरवर्ड किए होंगे, सेंड किए होंगे अलग-अलग लोगों को, WhatsApp मार्केटिंग के लिए अलग-अलग प्रोडक्ट के लिंक सेंड किए होंगे, उसकी वजह से भी आपका WhatsApp account ban हो सकता है। या फिर हो सकता है आपने एडल्ट कंटेंट का लिंक बहुत लोगों को फॉरवर्ड किया है WhatsApp पे, उसकी वजह से भी बैन हो सकता है। तो आपको बल्क में कभी भी कोई सेम मैसेज सेंड नहीं करना है। या फिर अगर आप WhatsApp के माध्यम से कोई इलीगल एक्टिविटी करते हो तो उसमें भी आपका अकाउंट बैन हो सकता है। बाकी कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि अलग-अलग थर्ड पार्टी ऐप को WhatsApp account से लिंक कर लेते हैं, जैसे कि ऑटो रिप्लाई वाला ऐप, या फिर ऐसे भी ऐप्स और सॉफ्टवेयर आते हैं जिससे कि आप एक बार में WhatsApp से मल्टीपल लोगों को सेम मैसेज सेंड कर सकते हो। तो अगर आपने कोई थर्ड पार्टी ऐप लिंक कर रखा है WhatsApp account के साथ तो उसको आप अनलिंक कर दो, इसकी वजह से भी आपका WhatsApp account ban होता है। इसके अलावा WhatsApp account ban होने का एक रीजन ये भी है, अगर लोग आपके WhatsApp account को रिपोर्ट कर देते हैं, यानी कि अगर आप किसी के प्रोफाइल में जाके उस अकाउंट को रिपोर्ट कर देते हो, इसी तरीके से मल्टीपल लोग उस सेम अकाउंट को रिपोर्ट करते हैं तो भी WhatsApp उस अकाउंट को बैन कर देता है। अगला रीजन ये हो सकता है कि आपने हो सकता है कोई थर्ड पार्टी ऐप यूज किया हो, WhatsApp का ऑफिशियल ऐप यूज ना किया हो। तो कई लोग गूगल पे जाके अलग-अलग वेबसाइट से WhatsApp के अलग-अलग एपीके इंस्टॉल करके अपने मोबाइल में यूज करते हैं, तो ऐसे में भी आपका WhatsApp account ban हो जाता है। तो आपको ऑफिशियल ऐप स्टोर से या फिर प्ले स्टोर से ही WhatsApp का जेन्युइन ऑफिशियल ऐप इंस्टॉल करके यूज करना है। और लास्ट कारण ये भी हो सकता है, कई लोग ऐसा करते हैं कि उन लोगों को मैसेज सेंड करते हैं जिनका नंबर सेव नहीं होता है। यानी कि आप किसी व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होते हो, व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी अलग अलग लोग ज्वाइन होते हैं, आप उनका नंबर देख सकते हो और आप उनको मैसेज भी सेंड कर सकते हो बिना नंबर सेव किए। तो अगर आप उन लोगों को बहुत ज्यादा मैसेज करते हो जिनका नंबर आपके पास सेव किया हुआ नहीं है, आप उनको पर्सनली नहीं जानते हो, कॉन्टेक्ट में नहीं है, तो भी व्हाट्सएप ऐसा समझ सकता है कि आप कोई स्पैम वाला काम कर रहे हैं और आपका अकाउंट बैन कर दिया जाता है। तो अगर आप इनमें से कोई एक काम कर रहे हैं जिसकी वजह से आपका व्हाट्सएप अकाउंट बैन हो चुका है, तो आप एक बार व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हो। और दो अलग-अलग तरीके हैं जिससे कि आप व्हाट्सएप से कांटेक्ट कर सकते हो और उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हो आपके अकाउंट को अनबैन करने के लिए। और ज्यादातर केसेस में देखा गया है कि अगर आप इन दोनों तरीकों से, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा, व्हाट्सएप को कांटेक्ट करते हो और एक प्रॉपर रिक्वेस्ट भेजते हो सही तरीके से लिख के, तो आपका अकाउंट अनबैन कर दिया जाएगा और आप सेम नंबर से वापस से व्हाट्सएप अकाउंट चला पाओगे। तो अब देखते हैं क्या है प्रोसेस। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, जो भी एरर आपके सामने आया है उसका आपको स्क्रीनशॉट निकाल लेना है, यानी कि स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको सबसे पहले मेक श्योर कर लेना है कि आपका व्हाट्सएप ऐप अपडेटेड है। तो सिंपली आप प्ले स्टोर ओपन करके व्हाट्सएप सर्च कर लोगे और व्हाट्सएप एप्लीकेशन को अपडेट कर लोगे। तो यहाँ पे मैं व्हाट्सएप ऐप को अपडेट कर लेता हूँ। सबसे पहले यहाँ पे ऑलरेडी मेरा व्हाट्सएप एप्लीकेशन अपडेटेड है। इतना करने के बाद आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करोगे। व्हाट्सएप एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद जिस भी लैंग्वेज में आप व्हाट्सएप एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हो वो सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर लेना है। आपको यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर इंटर करके रजिस्टर करने की कोशिश नहीं करना है। यहाँ पे आप सिंपली इस थ्री डॉट पे क्लिक करोगे, हेल्प में चले जाओगे। हेल्प में जाने के बाद अभी आप ध्यान से सारा स्टेप्स देखते रहिए। आपको दो काम करना है, दो तरीकों से व्हाट्सएप को कांटेक्ट करना है। ये मैं आपको पहला तरीका बता रहा। आपको सिंपली यहाँ पे नीचे this does not answer my question इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आपका प्रॉब्लम है वो आपको डिस्क्राइब कर देना है। तो यहाँ पे मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन शो कर रहा है स्क्रीन पे, ये आप सेम टू सेम टाइप कर सकते हो या फिर आप अपने अकॉर्डिंग बना करके यहाँ पे टाइप कर सकते हो। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है कि डियर व्हाट्सएप सपोर्ट टीम, मेरा व्हाट्सएप अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया है और ये है मेरा व्हाट्सएप नंबर। मैं व्हाट्सएप को फुल कंप्लायंस के साथ उसके terms of service and policy को फॉलो करते हुए यूज करता हूं। अगर अनजाने में मैंने कोई गाइडलाइन को फॉलो नहीं किया है, यानी कि व्हाट्सएप के गाइडलाइन को फॉलो नहीं किया है, तो आई अपोलोजाइज और आगे से मैं एश्योर करूंगा कि मैं व्हाट्सएप के गाइडलाइन को फॉलो करूं और एक पॉजिटिव यूजर एक्सपीरियंस अपने लिए और दूसरों के लिए मेंटेन करूं। और आपको बोलना है कि अगर कोई नेसेसरी स्टेप्स लेना है अपने अकाउंट को वापस से स्टार्ट करने के लिए तो आप मुझे बताएं। व्हाट्सएप मेरे लिए एक जरूरी टूल है कम्युनिकेशन करने के लिए, तो अगर आप मेरा हेल्प करते हैं तो मैं इसको काफी अप्रिशिएट करूंगा। और लास्ट में आपको थैंक्स लिख करके अपना नाम डाल देना है और अपना मोबाइल नंबर मेंशन कर देना है जिस मोबाइल नंबर को बैन किया गया है, और आपको अपना लास्ट में ईमेल आईडी भी मेंशन कर देना है। आपको एग्जैक्टली जो आपका नंबर है जो बैन हुआ है वही नंबर मेंशन करना है और यहाँ पे आपको अपना नाम मेंशन करना है और अपना ईमेल आईडी मेंशन करना है। तो आप सेम टू सेम इसको टाइप कर सकते हो यहाँ पे।
डिस्क्राइब योर प्रॉब्लम में, और जो भी आपने स्क्रीनशॉट लिया है उस स्क्रीनशॉट को यहाँ पे इस प्लस पे क्लिक करके अटैच कर सकते हो। आप मैक्सिमम तीन फोटो अटैच कर सकते हो। जैसे इस पे क्लिक करोगे आपसे मीडिया का परमिशन मांगा जाएगा, अलाउ कर देना है और यहाँ पे आपको गैलरी ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है। आप गैलरी से पिक्चर को सेलेक्ट करके अपलोड कर लोगे, यानी कि उस स्क्रीनशॉट को अटैच कर लोगे जिसमें कि प्रॉब्लम मेंशन किया हुआ है, वो एरर आया हुआ है, और सब कुछ मेंशन करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको नीचे एक बटन मिलता है this does not answer my question, इस पे क्लिक करना है और आपको ईमेल ओपन करने के लिए कहा जाएगा, तो आपको अपना ईमेल ऐप ओपन कर लेना है। और जैसे ही आप ईमेल ऐप ओपन करते हो यहाँ पे सारा ईमेल अटैच हो जाता है, जो भी आपने लिखा था यहाँ पे अटैच हो जाता है। आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको डिवाइस का भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मेंशन किया हुआ मिल जाता है, जिस डिवाइस में आप व्हाट्सएप अकाउंट यूज कर रहे थे। और सिंपली यहाँ पे आपको सेंड पे क्लिक कर देना है। ये हो गया पहला तरीका व्हाट्सएप को कांटेक्ट करने का। अब दूसरे तरीके की बात करते हैं। तो आपको दोनों तरीकों से कांटेक्ट कर लेना है, इससे ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा और आपका काम जल्दी हो सकता है। तो आपको सिंपली करना क्या है, गूगल क्रोम या फिर जो भी ब्राउजर आप यूज करते हो उसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आप सर्च में जाकर के सर्च करोगे कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप। इसे सर्च करने के बाद आपको ये दिखाई देगा कॉन्टैक्ट व्हाट्सएप, इस पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे जो भी आप व्हाट्सएप ऐप यूज कर रहे हैं, दो टाइप के व्हाट्सएप ऐप आते हैं, एक होता है व्हाट्सएप मैसेंजर और दूसरा होता है व्हाट्सएप बिजनेस। तो अगर आपके व्हाट्सएप मैसेंजर में ये एरर आया है तो यहाँ से आप कॉन्टैक्ट एस पे क्लिक करोगे। अगर आप व्हाट्सएप बिजनेस यूज कर रहे थे और वो एरर आया है तो आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट एस पे क्लिक करोगे। यहाँ पे मैं व्हाट्सएप मैसेंजर यूज कर रहा था, इस पे क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पे इस टाइप का फॉर्म ओपन होगा। इस फॉर्म में यहाँ पे आपको अपना कंट्री कोड सेलेक्ट कर लेना है, इंडिया है तो प्लस नाइन वन। आपको अपना मोबाइल नंबर मेंशन कर देना है जिससे आप व्हाट्सएप अकाउंट यूज कर रहे थे। आपको अपना ईमेल आईडी इंटर कर देना है जिसपे आप चाहते हो कि व्हाट्सएप आपसे कांटेक्ट करे। सेम ईमेल आईडी वापस से मेंशन करके कंफर्म कर लेना है। और नीचे स्क्रॉल करके आप यहाँ पे जिस भी टाइप के डिवाइस में व्हाट्सएप अकाउंट को यूज कर रहे थे वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। वो एंड्रॉइड फोन हो सकता है या फिर आईफोन हो सकता है, या फिर अगर आप लैपटॉप या फिर कंप्यूटर में यूज कर रहे थे तो आप वेब एंड डेस्कटॉप ये चूज कर लोगे। इसके अलावा और भी अलग-अलग टाइप के डिवाइस का यहाँ पे लिस्ट मिल जाता है। और यहाँ पे आपको प्लीज इंटर योर मैसेज में वो सेम मैसेज इंटर कर देना है जो कि आपने व्हाट्सएप ऐप में टाइप किया था। यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है और सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे ही मैंने नेक्स्ट करने की कोशिश की, मेरे सामने इस टाइप का एरर आया, you will need to enter at least thirty characters, जबकि मैंने 30 कैरेक्टर्स से ज्यादा यहाँ पे इसमें इंटर किया है इस मैसेज बॉक्स में। तो ये एरर मुझे इसलिए आ रहा क्योंकि मैंने इस टेक्स्ट को कहीं से कॉपी पेस्ट किया है। तो यहाँ पे आपको खुद से टाइप करना होगा, तब आई थिंक सो ये 30 कैरेक्टर्स को काउंट करता है। तो यहाँ पे जो भी आप मैसेज डालने वाले हो वो आपको टाइप ही करना होगा, कहीं से आप कॉपी पेस्ट करोगे तो ये एरर आ जाएगा। तो स्क्रीन पे ये मैंने मैसेज दिखा दिया है जो कि मैंने आपको पहले भी शो किया था, यही आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। कॉपी पेस्ट करोगे तो इस टाइप का एरर दिखाई देगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैंने सारी चीजें टाइप करके नेक्स्ट किया तो नेक्स्ट हो जाता है, एरर नहीं आता है। उसके बाद आपके सामने इस टाइप का पेज ओपन होगा। सिंपली आपको सेंड क्वेश्चन पे टैप करके क्वेश्चन को सेंड कर देना है और उसके बाद कुछ समय लगेगा, हो सकता है कुछ घंटे में ही आपका WhatsApp account चालू हो जाए या फिर कुछ दिन भी लग सकते हैं, तो आपको वेट करना है। तो यही दो तरीके हैं जिससे कि आप WhatsApp को कांटेक्ट कर सकते हो अपने अकाउंट को अनबैन कराने के लिए। और शुरू शुरू में जो भी मैंने रीजन बताया था अकाउंट को बैन होने का, उनमें से अगर आप कोई भी गलती कर रहे हैं तो दोबारा आपको वो गलती नहीं करना है।